इस वीडियो में हम लोग Bihar board class eight अध्याय नंबर तीन का ज्यामितीय आकृतियों की समझ के बारे में जो है अच्छा से इस वीडियो में समझने वाले हैं। तो आप लोग वीडियो को देखते रहिएगा लास्ट तक। तो देखिए इसमें कह रहा है अध्याय नंबर तीन में ज्यामितीय आकृतियों की समझ, इसको अंग्रेजी में कहते हैं Understanding of Geometrical Shapes. तो देखिए इसमें पहला हेडिंग है बहुभुज, इसको अंग्रेजी में कहते हैं पॉलीगन। तो चलिए सबसे पहले तो हम बहुभुज के बारे में समझते हैं। तो चलिए इनको समझ लेते हैं अपने कॉपी में। तो यहाँ पर देखिए अध्याय तीन में दिया है ज्यामितीय आकृतियों की समझ, क्लास एट है, और ज्यामितीय आकृतियों की समझ इसको अंग्रेजी में कहते हैं Understanding of Geometrical Shapes. तो देखिए पहला है बहुभुज, इसको अंग्रेजी में कहते हैं पॉलीगन। तो देखिए बहुभुज का परिभाषा क्या होता है? बहुभुज का परिभाषा होता है रेखाखंडों की सहायता से बनी सरल एवं बंद आकृतियां बहुभुज कहलाती है। तो यहाँ पर हमने परिभाषा तो पढ़ लिया, लेकिन आप लोगों को कुछ समझ में नहीं आया होगा। तो देखिए हम इसको उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। सबसे पहला क्या है? रेखाखंड। तो रेखाखंड ये देखिए इस तरह से जो है ये हो गया हमारा रेखाखंड, ये क्या हो गया? एक रेखाखंड हो गया। इस बिंदु को मान लेते हैं हम ए और इस बिंदु को मान लेते हैं हम बी। तो ये ए और बी क्या हो गया? एक रेखाखंड हो गया। अब कह रहा है इनकी सहायता से बनी सरल। अब देखिए सरल, सरल क्या होता है? तो देखिए जब एक रेखाखंड दूसरा रेखाखंड को कहीं भी आगे जा करके, जैसे ये देखिए त्रिभुज है तो ये आगे कहीं भी न काटे तो ये हमारा होता है रेखा, सरल रेखाखंड, याद रखिएगा। जैसे देखिए ये जो त्रिभुज है इसको हम आगे कितना भी ले जाएंगे तो ये आगे जाकर कहीं नहीं कटेगा। जैसे देखिए चतुर्भुज में, चतुर्भुज में इसको कितना भी आगे ले जाएगा तो इसका सामने का रेखाखंड ये हो गया, तो ये कितना भी आगे इन दोनों को ले जाएगा तो ये आगे आपस में नहीं काटेगा। ये क्या हो गया हमारा? सरल हो गया, यानी कि एक दूसरे को जो नहीं काटता है तो वो हमारा होता है सरल। अब देखिए तीसरा है एवं बंद। अब देखिए बंद इस तरह से ये चारों साइड से, ये तीनों साइड से इसमें क्या है? बंद है। इसी तरह से चतुर्भुज में ये भी क्या है? बंद है। ये भी इसमें भी क्या है? इस तरह से जितना भी है चतुर्भुज भी हो गया, पंचभुज हो गया, षष्ठभुज हो गया, सप्तभुज हो गया, अष्टभुज हो गया, ये सभी क्या है? बंद है। तो बंद आकृतियाँ क्या कहलाती है? बहुभुज कहलाती है। जैसे यहाँ पर देखिए इसमें है रेखाखंड की सहायता से, तो ये देखिए हमने इसको मैं पहले मान लेते हैं ए, इसको मान लेते हैं बी और इसको मान लेते हैं सी। तो देखिए ए बी पहला रेखाखंड हो गया, दूसरा रेखाखंड हो गया बी सी और तीसरा रेखाखंड हो गया ए सी। तो इस तरह से इसमें कितना रेखाखंड है? तीन रेखाखंड है। तो तीन रेखाखंड से बना है और इसमें क्या है? सरल एवं बंद आकृतियाँ। तो ये पहला क्या है? सरल है क्योंकि ये एक दूसरे को कहीं भी नहीं काट रहा है। और इसमें क्या है? बंद आकृतियाँ, तो ये बंद भी है, तो इसलिए ये क्या हो गया हमारा? बहुभुज के अंतर्गत आ गया, ये हमारा बहुभुज कहलाएगा। इसी तरह से ये भी क्या है, ये जो इसका नाम कुछ ना कुछ तो नाम होगा, बहुभुज के अंतर्गत तो आता है लेकिन इसका भी तो कुछ नाम होगा ना, तो इसका नाम है त्रिभुज। जब तीन भुजा से बना होता है तो हमारा होता है त्रिभुज, चार भुजा से बना होता है तो चतुर्भुज होता है। जैसे इसमें देखिए इसका नाम रख देते हैं ए बी सी और ये डी, ये क्या हो गया? एक चतुर्भुज हो गया। ए, पहला भुजा इसमें ए बी हो गया, दूसरा भुजा बी सी हो गया, तीसरा भुजा सी डी हो गया, चौथा भुजा डी ए हो गया, या फिर बोल सकते हैं ए डी हो गया। इसमें यहाँ पे चतुर्भुज हो जाएगा। इसके बाद पंचभुज भी आता है हमारा बहुभुज के अंतर्गत, षष्ठभुज, सप्तभुज, यानी कि तीन भुजा से लेके देखिए रेखाखंड की सहायता से जो भी बना रहे और वो सरल रहे, और तीसरी बात याद रखिएगा वो बंद रहे तो वो हमारा होता है बहुभुज, याद रखिएगा।
तो देखिए ये सभी क्या किसके अंतर्गत आता है, तो ये हमारा बहुभुज के अंतर्गत आता है। तो आप लोग बहुभुज के बारे में समझ में आ गया होगा आप लोगों को। अब देखिए बहुभुज के बाद इसमें क्या दिया हुआ है, इसमें देखिए इससे आगे जब जाइएगा तो देखिए बहुभुज के आगे जब इस तरह से जाइएगा तो इसमें आपको मिलेगा यहाँ पे बहुभुज का विकर्ण। अब हम समझते हैं बहुभुज का विकर्ण क्या होता है, तो चलिए देख लेते हैं इनको अपने कॉपी में। अब देखिए बहुभुज का विकर्ण, इसको अंग्रेजी में कहते हैं डायगोनल ऑफ पॉलीगन। इसका परिभाषा क्या है, तो बहुभुज में उसके किसी दो शीर्षों कोष्ठ में आसन शीर्षों को छोड़कर को मिलाने वाली यह रेखाखंड उस बहुभुज का विकर्ण कहलाता है। इसमें भी आपको परिभाषा तो हमने बता दिया, लेकिन आप लोगों को कुछ भी समझ में नहीं आया होगा। तो सबसे पहले इसमें देखिए क्या क्या है, बहुभुज के किसी दो शीर्ष, बहुभुज का बहुत सारा चित्र हमने बताया है अभी। जैसे देखिए पीछा में बहुभुज में हमने बहुत सारा ये चित्र, ये सभी क्या है बहुभुज के अंतर्गत आता है। त्रिभुज ले लीजिए या फिर चतुर्भुज या पंचभुज या सब षष्ठभुज या सप्तभुज, जो भी लीजिए वो सभी क्या आता है बहुभुज के अंतर्गत आता है। तो कह रहा है बहुभुज के, यहाँ पर सबसे पहले इसमें क्या कह रहा है बहुभुज कह रहा है, यहाँ पे कह रहा है बहुभुज उसके किसी दो शीर्ष, और इसके बाद देखिए यहाँ पे कह रहा है आसन शीर्षों को छोड़कर, तो ये तो हमें पता ही नहीं है आसन शीर्ष किसको कहते हैं। तो यहाँ पर हम आसन वीडियो को स्किप करके हम आसन शीर्ष के बारे में भी लिख लेते हैं, इसका भी परिभाषा लिख देते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने आसन शीर्ष का परिभाषा लिख दिया, बहुभुज की एक ही भुजा के अंतःबिंदु अंतःबिंदु आसन शीर्ष कहलाता है। याद रखिएगा इसमें देखिए बहुभुज के एक ही भुजा, जैसे हम यहाँ पर देखिए एक चित्र ले लेते हैं, बहुभुज का कोई एक ले लेते हैं, चतुर्भुज लीजिए, पंचभुज लीजिए या षष्ठभुज लीजिए या त्रिभुज लीजिए। तो हम यहाँ पे षष्ठभुज बना लेते हैं। तो देखिए षष्ठभुज किस तरह से बनता है, इस तरह से यहाँ पे हमने दो इस तरह से लकीर ले लिया और ये हमारा हो गया षष्ठभुज, इस तरह से हमने बना लिया। ये क्या चीज़ का बन गया चित्र, षष्ठभुज का। तो देखिए इसमें जो है ये हमारा हो गया एक ही भुजा, ये जैसे मान लीजिए इसका नाम दे देते हैं ए, ये हो गया बी नाम दे दिया, इसका सी नाम दे दिया, इसका डी नाम रख दिया, इसका ई नाम, इसका एफ। तो इस तरह से हमने क्या किया, भुजा का, सभी भुजा का नाम दे दिया। तो देखिए यहाँ पे देखिए एक ही भुजा के अंतःकोण, ये हो गया एक भुजा, पहला भुजा ए और बी हो गया। तो इसके अंतःकोण जो बनता है वो हमारा होता है आसन शीर्ष, याद रखिएगा दोनों का। जैसे ये दो गया, पहला ये हो गया और दूसरा ए एफ हो गया, तो इन दोनों के जो बीच में बना है ये बिंदु, ये हो गया हमारा आसन शीर्ष। तो इसको छोड़ करके ये रेखाखंड, ये जो रेखाखंड है इसको छोड़ करके अब जो अंदर में हम रेखाखंड खींचेंगे वो हमारा क्या होगा, ये कह रहा है मिलाने वाली रेखाखंड। अब जो दूसरा रेखाखंड, जैसे हम देखिए ए और डी को मिलाए, ये जो हमने ए और डी को मिलाया तो पहला रेखा, ये मिलाने वाली रेखाखंड क्या कहलाता है, बहुभुज का विकर्ण कहलाता है। जैसे देखिए इसमें यहाँ पे लिख देते हैं विकर्ण, विकर्ण, विकर्ण। देखिए पहला विकर्ण क्या हो गया ए और डी, जब इस तरह से मिलाए तो ए डी। दूसरा विकर्ण अब देखिए इसी तरह से हम मिलाते हैं। अब दूसरा विकर्ण किसको मिलाए, तो दूसरा हम जो है इसको मिला लेते हैं। अब यहाँ से जो है पहला हम इसको मिला लेते हैं, तो इसको मिलाए तो दूसरा विकर्ण क्या हो गया, ए ई हो गया, ए ई हो गया। अब तीसरा विकर्ण, तीसरा विकर्ण यहीं से आप इसको मिला लीजिए, इसको जब इस तरह से मिलाइएगा तो ये हमारा बना ए सी विकर्ण, ए सी विकर्ण। अब चौथा विकर्ण मिलाइए, चौथा विकर्ण कहाँ से मिला ले, तो चौथा विकर्ण इसको हम मिला लेते हैं इस तरह से बी और एफ को।
बी और एफ विकर्ण बन गया चौथा विकर्ण। पांचवा विकर्ण जो है यहाँ से मिला लीजिए, पांचवा विकर्ण इस तरह से मिला है तो ये बन गया हमारा सी ई विकर्ण, सी और ई विकर्ण। इसी तरह से आप देखिए कितना विकर्ण बन गया, एक दो तीन चार पाँच विकर्ण। छठा विकर्ण देखिए इस तरह से बन रहा है, यहाँ से जो है इसमें हम मिला सकते हैं इस तरह से यहाँ पे, तो यहाँ पर क्या बना, डी और एफ विकर्ण बन गया, डी एफ विकर्ण बन गया। अब यहाँ से मिला लीजिए इसको इस तरह से, यहाँ पे हम मिला दिए इस तरह से, तो बी और डी विकर्ण बन गया, बी डी विकर्ण बना। अब इसी को हम यहाँ से भी तो मिला सकते हैं इस तरह से ना, इसको हम इस तरह से मिलाए तो बी और ई विकर्ण बन गया, बी ई विकर्ण बन गया। और इसको हम जब इस तरह से मिलाए यहाँ से यहाँ तक तो सी और एफ विकर्ण बना, सी एफ विकर्ण बना। कितना विकर्ण बना है इसमें, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ विकर्ण बना है। तो षष्ठभुज में कितना विकर्ण बन सकता है, याद रखिएगा नौ विकर्ण बन सकता है। तो इस तरह से हमने विकर्ण के बारे में समझ गया, यहाँ पे बहुभुज का विकर्ण भी समझ गए। अब हम इनसे आगे समझते हैं। इनसे आगे देखिए आपके बुक में क्या दिया हुआ है, इन पॉइंट दो पॉइंट तीन। तो इसका क्या है, इसमें इसमें हमारा हेडिंग बहुभुज का अभ्यंतर एवं बहिर्भाग, इसको अंग्रेजी में कहते हैं interior and exterior of a polygon. तो देखिए इसके बारे में जो है हम अपने कॉपी में समझते हैं। तो चलिए देख लेते हैं इनको अपने कॉपी में। अब देखिए बहुभुज का अभ्यंतर एवं बहिर्भाग, इसको अंग्रेजी में क्या कहते हैं, interior and exterior of a polygon. तो इसका परिभाषा क्या होता है, इसका परिभाषा होता है चतुर्भुज के अंदर का भाग इसका अभ्यंतर तथा बाहर का भाग जो है बहिर्भाग कहलाता है। तो सबसे पहला हेडिंग क्या है हमारा, ये देखिए इसमें है चतुर्भुज। तो हम चतुर्भुज का चित्र बना लेंगे। चतुर्भुज तो आप लोगों को पता होगा किस तरह से बनता है। ये हो गया हमारा एक चतुर्भुज का चित्र, ये इस तरह से हमने चतुर्भुज का चित्र बना लिया। और इसको हम कुछ नाम दे देते हैं ए बी। जरूरी नहीं है कि इसको ए माने इसको बी माने, कहीं भी मान सकते हैं। चाहे तो हम यहाँ पे भी ए मान सकते हैं, यहाँ भी बी मान सकते हैं, यहाँ सी मान सकते हैं, यहाँ डी मान सकते हैं, जिसको जो मानना है मान सकते हैं इस तरह से। तो हमने इसका नाम दे दिया चतुर्भुज का। और इसके अंदर का भाग जो है, इसके अंदर का भाग, जैसे यहाँ पे हम कुछ चित्र बना लेते हैं, मान लीजिए ये हमने चित्र बना लिया इस तरह से त्रिभुज का, तो ये जो अंदर में ये जो त्रिभुज बना है इसको कहेंगे अभ्यंतर, अभ्यंतर। इसके अंदर के भाग जो है, ये अंदर में जो है इसको हम बाहर लिख देते हैं, इसको अंदर में जो है, ये जो अंदर में है इसको कहेंगे अभ्यंतर, अभ्यंतर। और ये जो बाहर में है, जैसे मान लीजिए बाहर में ये जो चित्र बना है त्रिभुज का, इस तरह से त्रिभुज बना है, ये जो चित्र बना है बाहर में, तो इस बाहर वाले भाग को, चारों साइड से जो बाहर का भाग है इसको कहते हैं बहिर्भाग, याद रखिएगा। देखिए इसमें लिखा हुआ है चतुर्भुज के अंदर ये जो चतुर्भुज बना है इस तरह से, तो इसके अंदर का भाग जो है, अंदर की भाग जो है, ये जो अंदर में खाली दिख रहा होगा आपको, या फिर दिख रहा होगा त्रिभुज जो बना है, इसको कहेंगे हम अभ्यंतर। और बाहर का भाग का जो है हम बहिर्भाग कहेंगे। इसको क्या कहेंगे, ये जैसे ये बाहर का भाग है तो इसको कहेंगे बहिर्भाग, बहिर्भाग, इस तरह से इसको क्या कहेंगे, बहिर्भाग कहेंगे। तो इस तरह से हमने बहुभुज का अभ्यंतर एवं बहिर्भाग भी समझ लिया। इनसे अब आगे समझते हैं। इनसे आगे देखिए अब क्या दिया हुआ है। इसके बाद देखिए तीन पॉइंट दो चार में दिया है, तीन पॉइंट दो चार में दिया है, इनसे ऊपर देखिए यहाँ पर दिया है बहुभुज के कुछ प्रकार। अब बहुभुज के प्रकार कितना है तो चार प्रकार है, उत्तल, अवतल, तीसरा है यहाँ पे सम और चौथा है विषम बहुभुज। तो इस तरह से इसमें चार बहुभुज बहुभुज है। तो चलिए इनको भी समझ लेते हैं अपने कॉपी। तो यहाँ पर देखिए बहुभुज का प्रकार, इसको अंग्रेजी में कहेंगे काइंड्स ऑफ पॉलीगन। तो पहला है बहुभुज, बहुभुज का कितना प्रकार है, चार प्रकार है। पहला उत्तल, दूसरा है अवतल, तीसरा है सम और चौथा है विषम। तो उत्तल में हम समझते हैं उत्तल के बारे में। तो देखिए इस उत्तल में जो है सभी कोण 180 डिग्री से कम होंगे। जैसे यहाँ पर देखिए ये हमने एक क्या किया, बहुभुज का चित्र बनाया। बहुभुज में ये चतुर्भुज है, तो इसमें हम चित्र जो बनाए हैं तो इसका सभी कोण, सभी कोण जितना भी कोण है इसमें कितना कोण है, चार कोण है। एक कोण, ये दूसरा कोण हो गया, ये तीसरा कोण हो गया, ये चौथा कोण, इसमें कितना कोण है, चार कोण है। तो चारों कोण जो है 180 डिग्री से कम ही होगा, उससे ऊपर नहीं होगा, याद रखिएगा। अब है अवतल। अवतल में क्या होता है, अवतल में जो है कम से कम एक कोण जो है 180 डिग्री से ज़्यादा होगा। तो इसमें अवतल में देखिए कितना कोण है, पहला ये कोण हो गया, दूसरा कोण ये हो गया, तीसरा कोण ये हो गया, चौथा कोण ये हो गया और पांचवा कोण ये हो गया। इसमें पांच कोण है। तो देखिए इसमें एक कोण जो है कम से कम 180 डिग्री से क्या होगा, ज़्यादा होगा। जैसे ये देखिए ये क्या है, 180 डिग्री से ज़्यादा है। किस लिए, कैसे पता चला इससे, तो देखिए हमने आपको यहाँ पे बनाया हुआ था, इसमें इस तरह से जो है कोण बनाना सिखाए हुए थे। जो यहाँ से जो है इस तरह से प्रकार से जब खींचते थे तो ये हमारा बनता था साठ डिग्री, ये 120 डिग्री, और जब तीसरा काटते थे तो इस तरह से ये पूरा कटता था, और ये जो पूरा इस तरह से मिलाते थे तो ये बनता था हमारा 180 डिग्री का। लेकिन इसमें इस तरह से नहीं है, इसमें क्या है, ये टेढ़ा है, इस तरह से ये इसमें क्या है, टेढ़ा है। तो टेढ़ा है तो ये 180 डिग्री से क्या होगा, ज़्यादा हो जाएगा। अब हम समझते हैं सम के बारे में। सम में क्या होता है, तो सभी भुजाएं एवं सभी अंतःकोण जो है समान माप का होंगे। अब देखिए सभी भुजा, तो ये हो गया हमारा क्या भुजा, जैसे हम नाम दे देते हैं ए बी सी डी, तो इस तरह से भुजा दिए। तो देखिए ए बी भुजा जो है समानांतर है किसके, सी डी के। और यहाँ पर देखिए ए डी भुजा जो है, जैसे मान लीजिए हम इसको इस तरह से समझते हैं, इसके समान, जैसे मान लीजिए ये अगर नौ सेंटीमीटर है तो ये भी होगा नौ सेंटीमीटर, ये भी होगा नौ सेंटीमीटर और ये भी क्या होगा नौ सेंटीमीटर। इस तरह से ये चारों भुजा क्या होगा, इन समान होगा, बराबर होगा, समान यानी कि बराबर माप का होगा। इनके कोण भी माप के बराबर होंगे। अगर ये नब्बे डिग्री का कोण होगा तो ये भी नब्बे डिग्री का कोण हो जाएगा, ये भी नब्बे डिग्री का और ये भी नब्बे डिग्री का। तो इस तरह से इनका भुजा भी समान होता है, चारों भुजा, और कोण भी क्या होता है इनके समान होता है सम में। अब देखिए विषम में क्या होता है, विषम में क्या होता है, सभी भुजा एवं कोण असमान होंगे, यानी कि इनकी भुजाएं भी असमान होंगे, अलग अलग होंगे और कोण भी अलग अलग होंगे। मान लीजिए जैसे ये कोण अगर नब्बे डिग्री है तो जरूरी नहीं है ये भी नब्बे डिग्री होगा। ये मान लीजिए ये हो सकता है हमारा पंचानवे डिग्री का हो, एक सौ दस डिग्री का हो, और ना ही इसके भुजा बराबर हो, इसके बराबर ये भुजा नहीं है और ना ही इसके बराबर ये भुजा है। तो इस तरह से याद रखिएगा, इनके समान ये भुजा नहीं है और ना ही इनके समान ये भुजा है, और ना ही कोण इसके बराबर ये कोण है और ना ही इसके बराबर ये कोण है और इसके बराबर नहीं ये कोण है। चारों कोण क्या है, अलग अलग होता है विषम में।
अब हम इसके बारे में भी समझ गए बहुभुज के प्रकार। अब इनसे आगे देखिए, इनसे आगे दिया हुआ है आपके बुक में तीन पॉइंट दो पॉइंट पाँच में बहुभुज के अंतःकोणों के मापों का योग। आप लोग जो है एक बार इनको जरूर पढ़ लीजिएगा तो अच्छा से आपको समझ आ सकता है। तो चलिए इनको भी देख लेते हैं अपने कॉपी में। अब देखिए इसमें दिया है बहुभुज के अंतःकोणों के मापों का योग। तो देखिए इसमें क्या होता है, सभी कोण के मापों का योग जो है 360 डिग्री होगा, याद रखिएगा। इसमें सभी कोण के मापों का योग यानी कि जब चारों कोण को हम जोड़ेंगे तो हमारा 360 डिग्री होगा, याद रखिएगा, मापों का योग है। जैसे ये देखिए इसमें भी हम मान लेते हैं ए बी सी और डी, इसमें हमने ले लिया, तो इनके कोण, ये जो कोण है इन चारों का माप जो है कितना होगा, 360 डिग्री होगा। तो आप लोगों को इसमें पता कैसे चलेगा, अगर मान लीजिए यहाँ पे पंचभुज है होगा तो पंचभुज में कैसे पता चलेगा कितना डिग्री माप होगा। जिस तरह से यहाँ पे चतुर्भुज में 360 डिग्री का होगा, उसी तरह से पंचभुज में तो इससे ज़्यादा भी हो सकता है या कम भी हो सकता है, सॉरी कम तो नहीं होगा लेकिन ज़्यादा तो हो सकता है। तो इनको हम किस तरह से पहचानेंगे, तो इसमें देखिए इस तरह से इसमें किस तरह से पहचानते हैं वो हमारा इसके लिए फार्मूला है यानी कि सूत्र है। तो देखिए इसमें दिया है अंतःकोणों का योग, अंतःकोणों का योग क्या होता है, two into N minus two into नब्बे डिग्री। इस फार्मूला पे जब हम इसको निकालेंगे तो हमारा निकल जाएगा जो है 360 डिग्री होगा। तो कैसे होगा, तो देखिए इस फार्मूला पर हम निकाल के देख लेते हैं 360 डिग्री आता है या नहीं। जहाँ देखिए एन जो है, ये जो एन माने है तो ये एन जो है भुजाओं की संख्या है। भुजा कौन सा है, तो जैसे ये देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक हमारा पहला भुजा हो गया, एक भुजा ए बी, दूसरा भुजा हो गया इस तरह से बी सी, यहाँ से लेके यहाँ तक, तीसरा भुजा आ गया इसमें सी डी, और चौथा भुजा भुजा हो गया इसमें ए डी। तो इसमें कितना भुजा है, चतुर्भुज में चार भुजा है। तो इसमें देखिए हम क्या करेंगे, इसमें लिखेंगे टू है तो टू और इंटू में एन है तो एन की जगह पर कितना भुजा है इसमें चार है, तो इसमें लिखेंगे चार और माइनस इसमें देखिए ये दो है तो लिख देंगे दो और गुने में ये नब्बे डिग्री है, ये फार्मूला है तो फार्मूला से लिख दिया नब्बे डिग्री। अब देखिए इसमें हम क्या करेंगे, इसमें हम लिखेंगे टू और इसको हम कोष्ठ से बाहर करेंगे तो हमारा गुना का चिन्ह लग जाएगा और चार में से दो को घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा और गुने कितना हो जाएगा, नब्बे डिग्री हो जाएगा। तो अब गुना कीजिए इन सभी को, तो दो को दो से गुना कीजिएगा तो चार होगा और चार को नब्बे से गुना कीजिएगा तो चार को नौ से गुना कीजिएगा नौ चौके छत्तीस और छत्तीस पर क्या करेंगे, ये शून्य है तो ये शून्य डाल देंगे। तो इसमें देखिए यहाँ पे हमने इसमें चतुर्भुज में निकाल करके देख लिया तीन सौ साठ डिग्री आया। इसी तरह से अगर हम मान लीजिए पंचभुज ले लेंगे तो किस तरह से बनेगा, तो जैसे हम पंचभुज का चित्र बना लेते हैं या फिर षष्ठभुज भी ले सकते हैं, जैसे हम आपको दिखा देते हैं अपने बुक में। यहाँ पर देखिए आपको बुक में दिया हुआ है, यहाँ पर जब आप अपने बुक में देखिएगा तो यहाँ पर देखिए चतुर्भुज का जो है, यहाँ पर देखिए त्रिभुज का 180 डिग्री होता है, चतुर्भुज का जब निकालिएगा तो 360 डिग्री निकलेगा इसका योग, अंतःकोणों के मापों का योग। और इसके बाद यहाँ पे देखिए पंचभुज का निकालिएगा तो इसके अंतःकोणों का योग जो है 540 आएगा। षष्ठभुज को निकालिएगा, सॉरी पंचभुज के बाद षष्ठभुज का निकालिएगा तो हम आपका आ जाएगा 720 डिग्री अंतःकोणों का योग। सप्तभुज का निकालिएगा तो इसका अंतःकोणों का योग जो है 900 डिग्री हो जाएगा।
और यहाँ पे एन भुजा जब रहता है तो एन के मान निकालने के लिए क्या करेंगे, एन माइनस टू इंटू एक सौ अस्सी डिग्री। तो इस तरह से हमने आपको समझा दिया, ये भी बहुभुज का, इसके बारे में भी आप लोग एक बार इसको पढ़ लीजिएगा तो आपको अच्छा से समझ आ जाएगा। इनसे आगे देखिए अब क्या दिया हुआ है, इनसे आगे दिया है बहुभुज के बाह्य कोणों की मापों का योग। इससे पहले तो अंतः कोणों के मापों का योग देखे हुए थे, अब है बहुभुज के बाह्य कोणों के मापों का योग। तो चलिए इनको भी समझते हैं अपने कॉपी में। तो अब देखिए यहाँ पे दिया है बहुभुज के बाह्य कोणों की मापों का योग। तो यहाँ पर देखिए बहुभुज के बाह्य कोणों की मापों का योग जो है 360 डिग्री होता है, याद रखिएगा। बहुभुज के बाह्य कोण, बाह्य कोण में क्या होता है, बाहर का कोण। जैसे यहाँ पर देखिए हमने क्या किया, एक बहुभुज बनाया, ये हमारा पंचभुज है। तो पंचभुज किस किसके अंतर्गत आता है, बहुभुज के अंतर्गत आता है। चतुर्भुज रहे, पंचभुज रहे, षष्ठभुज रहे, त्रिभुज रहे, ये सभी किसके अंतर्गत आता है, बहुभुज के अंतर्गत आता है। ये पंचभुज हमने इस तरह से ये बना लिया, इस तरह से बनाया और इसमें सभी में क्या किया, इस तरह से कोण बना दिया, बाहर कर लिया है। तो इसका भी कुछ नाम दे सकते हैं चाहे तो। तो यहाँ पे मान लीजिए हम इसका नाम दे देते हैं ए बी सी डी ई, इसको अंदर में भी नाम दे सकते हैं। तो छोड़िए इसका नाम क्या देखेंगे, डायरेक्ट हम आपको समझा देते हैं, वीडियो बहुत लंबा हो रहा है। तो यहाँ पर देखिए ये जो बाहर का कोण है, ये जो बाहर का कोण है, ये हो गया अंतः कोण और इस तरह से ये हो गया हमारा बाहर कोण कोण। इसी तरह से इसमें भी ये हो गया हमारा अंतः कोण, ये हो गया बाह्य कोण यानी कि बाहर का कोण। इसमें भी ये हो गया अंतः कोण और ये हो गया हमारा बाह्य कोण। तो इसमें भी ये हो गया अंतः कोण और ये हो गया हमारा बाह्य कोण। इसमें भी ये हो गया हमारा अंतः कोण और ये हो गया हमारा बाह्य कोण। तो इस तरह से ये हमारा बाह्य कोण यानी कि बाहर का कोण होता है और ये अंदर की कोण होता है। तो इसमें बाह्य कोण का माप कह रहा है, तो बाह्य कोण का जो योग माप मापों का योग जो है 360 डिग्री होता है। तो इसमें याद रखिएगा कितना डिग्री का माप होता है इसका। जैसे देखिए कहेगा आपको यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे अगर मान लीजिए दिया है कोण दिया है, कोण दिया है, कोण दिया है मान लीजिए 60 डिग्री, तो इसकी मापों का योग यहाँ पर क्या होता है 360 डिग्री। तो इसको हम किस तरह से निकालेंगे, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसमें लिखेंगे कोण दिया है तो हम भुजा निकालने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे भुजा, भुजा बराबर, इसमें देखिए 360 है तो 360 से हम क्या करेंगे भाग देंगे ये 60 में, ये इसमें जब हम भाग देंगे ये डिग्री में है इस तरह से 60 डिग्री, तो इसको जब हम इसमें काटेंगे तो छाक छत्तीस छः हो गया। और यहाँ पे देखिए इसका भुजा कितना आ गया, छाक छत्तीस का छः और ये शून्य शून्य कटा, यहाँ पे छाक छत्तीस छः, यहाँ पे छः आया, यानी कि इसकी भुजा छः है। देख लीजिए जब इसका यहाँ पे साठ डिग्री का कोण होगा तो इसका भुजा छः भुजा होगा। अगर इसी तरह से मान लीजिए अगर भुजा दिया रहे, मान लीजिए यहाँ पर दिया है भुजा दिया है, भुजा दिया है, भुजा कितना दिया है मान लीजिए कुछ दिया है, मान लीजिए आठ भुजा दिया है, तो कोण कितना होगा, तो कोण निकालने के लिए क्या करेंगे हम कोण बराबर लिख देंगे। देखिए 360 में हम क्या करेंगे भाग दे देंगे यहाँ पे भुजा से, भुजा कितना है आठ, तो कोण निकल जाएगा, कितना डिग्री का कोण निकलता है देखिए यहाँ पे हम काटेंगे तो, तो यहाँ पे हो गया आठ चौके बत्तीस, बत्तीस तो इसमें बच गया चार, बत्तीस चार छत्तीस चार और ये शून्य, तो चालीस हो गया, तो आठ पंचे के चालीस, यानी कि कोण इसमें कितना डिग्री का बन जाएगा पैंतालीस डिग्री का कोण बनेगा। तो इस तरह से यहाँ पर देखिए हमने इसके बारे में इतना तक समझ गया बहुभुज के बाह्य कोणों तक। अगले वीडियो में जो है चतुर्भुज के बारे में समझेंगे। वीडियो थोड़ा लंबा हो गया इसलिए हम यहीं पे वीडियो को एंड कर रहे हैं। अगले वीडियो में इनसे आगे देखेंगे, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।